Howdy, this is Rex and welcome to Raxomaniac. Today we are playing in Kill Squad mode. तो free fire में आ गया है नया किल स्क्वाड मोड। 19 अप्रैल एक नया मोड देखने को हमें मिलेगा। मैं बताऊंगा आपको किल स्क्वाड मोड के बारे में, इसमें कैसे हम जीत सकते हैं और कैसे हमें पॉइंट मिल रहे हैं और किल स्क्वाड की खास बात क्या है और कैसे आप जीत सकते हो किल स्क्वाड का हर मैच। तो मैं दूंगा आपको किल स्क्वाड के tips and tricks जिससे आप जीत सकते हो हर मैच किल स्क्वाड मैच में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और दिखाते हैं आपको किल स्क्वाड मैच। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबाना और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना और साथ में बेल नोटिफिकेशन टैप करके ऑल कर लेना, जिससे आपको मेरे आने वाले हर वीडियो के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। मैं लाता रहता हूँ free fire के लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट, इवेंट्स के बारे में जानकारी और बहुत एक्साइटिंग वीडियोज़। तो चलिए अब खेलते हैं किल स्क्वाड मोड, जिसमें आगे हमारे इंड्रोइल भाई रिया और साथ में एन बी विशाल नेपाल के बहुत ही अच्छे दोस्त। So let's start the match now और खेलते हैं हम free fire kill squad mode में और आपको दिखाता हूँ, मैं फुल डिटेल में बताता हूँ कि इसमें कैसे पॉइंट्स collect कर सकते हैं और कैसे हम अच्छा गेम प्ले करके हर मैच को जीत सकते हैं। free fire में किल स्क्वाड में नया मोड है, तो इसमें नोटिफिकेशन आ रहा है किल स्क्वाड का, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। इसमें लिखा है kill as many enemy as possible, pick up the dog tag of the fallen enemy to gain points, bonus point for picked up streaks, first side to reach target point wins. मतलब कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा एनिमीज़ को किल करना है और उनके टैग जो हैं किल करने के बाद एक टैग आएगा, उसको आपको collect करना है। अगर आप कंटिन्यू कंटिन्यू किल कर रहे हैं, many as many as possible, जितने आप एनिमीज़ किल करोगे उतने ज़्यादा आपके पास टैग्स आएंगे और streaks आएंगी और उससे आपको बोनस पॉइंट मिलेगा। और आपको 80 पॉइंट तक जो है स्कोर करना है। अगर आपका 80 पॉइंट का स्कोर हो जाता है तो आपको यहाँ पे बूया मिलेगी, आप विन हो जाओगे। तो आपको जो एनिमी किल करना है एक स्ट्रेटजी के साथ करना है। आपके जो प्लेयर्स हैं उनमें देख लेना है कि एक जो है वो हमेशा जो भी एनिमी किल हो रहा है उसकी टैग्स को collect करे। अगर आप टैग collect नहीं करोगे तो आपके पास ज़्यादा पॉइंट नहीं होंगे और आप विन नहीं हो पाओगे। तो आपको एनिमी किल करने के साथ साथ उसकी डेड किट जो है वहाँ पे भी आपको टैग collect करने हैं और एनिमीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा किल करना है और ख़ुद को आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्क्वायर करना है। अपना किल्स जितना कम हो सके उतना देना है और हमेशा कवर और स्ट्रेटजी के साथ खेलना है। आपके दो प्लेयर्स अगर मान लिया रश कर रहे हैं तो दो जो हैं वो कैंपिंग करके उनको लॉन्ग रेंज में सपोर्ट कर सकते हैं, जिससे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा टैग्स collect कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा एनिमीज़ को किल कर सकें और आपके पॉइंट जो हैं वो ज़्यादा हो जाएं। तो अभी एक किल होता है तो उसका एक पॉइंट यहाँ पे मिल रहा है, लेकिन अगर हम उसकी डैग वो जो टैग मिल गिरती है उससे हमारी एक तो हीलिंग भी होगी अगर हमें डैमेज मिली हो। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ पे, तो देखो मैंने इसकी टैग कलेक्ट की तो हमारे पॉइंट जो हैं वो सीधे तीन हो गए, हमें दो पॉइंट प्लस मिल गए हैं। और साथ में मेरी जो डैमेज थी थोड़ी हील भी हो गया। तो ये बहुत ही अच्छा है, आप इसको खेलो। आप किसी को किल करते हो तो उसकी टैग ज़रूर कलेक्ट करो। अगर आप टैग कलेक्ट नहीं करोगे तो आप जीत नहीं पाओगे। तो अभी देख सकते हैं नीचे एक और एनिमी है, लेकिन इसका टैग है, इस टैग को हमें कलेक्ट करना है। अगर हम टैग कलेक्ट नहीं करते हैं तो हम मारे जा सकते हैं यहाँ पे, मतलब कि हमारे पॉइंट जो हैं वो सिर्फ कम आएंगे और उनका टैग जो है वो बच जाएगा। और टैग थोड़ी देर के लिए रहता है तो उसको जल्दी से जल्दी जितना जल्दी हो सके कलेक्ट कीजिए। अभी आप देख सकते हैं सामने एनिमीज़ है और मेरे फ्रेंड ने टैग कलेक्ट किया है। तो इस तरह से आपको भी टैग कलेक्ट करने हैं और एक अच्छा स्कोर देना है। 80 का जब आपका स्कोर पहुंचता है 80 का, तो आप विनर हो जाते हो। इसमें बहुत ही अच्छा मोड है, आपको बहुत ही स्ट्रेटजी और बहुत ही प्लानिंग के साथ खेलना है। इस मोड में आपको टीम डेथ मैच की तरह चार तरह की गन्स मिलेंगी, जिनमें से आपको लेनी है वो चार गन्स और उनसे आप खेल सकते हो। तो बहुत ही अच्छा मोड है और इसमें आप देख सकते हो अभी streaks चली है मेरी। अगर मैं किसी को किल करता हूँ तो मुझे उसके बोनस पॉइंट मिलेंगे। तो इसी में हमें बेनिफिट और ज़्यादा होता है, मेरा स्कोर और ज़्यादा हो जाएगा। देखो अभी अगर ये एनिमी किल होता है तो अभी मैं इसकी टैग कलेक्ट करता हूँ, तो टैग कलेक्ट करने से मुझे चार पॉइंट प्लस मिले हैं, तो वो बहुत अच्छी बात है। हमेशा बोनस streaks और जितना ज़्यादा हो सके उतने एनिमी किल कीजिए और ख़ुद का डेथ रेटियो जो है, जो खुद को मतलब हम किल होते हैं उसको रोकिए, जितना हो सके कवर में खेलिए और एनिमीज़ की टैग को कभी मत छोड़िए। तो प्लानिंग के हिसाब से खेलना स्टार्ट कीजिए, बहुत ही अच्छा मोड है। अब देख सकते हैं आप यहाँ पे एनिमीज़ रस हो गया और मेरा किल गया, तो मेरा टैग जाएगा तो मेरा जो है वो streaks भी चला गया जो मेरा streaks चला था। अब मुझे फिर से जितना ज़्यादा हो सके एनिमीज़ किल करने हैं और मुझे streaks तक पहुंचना है जिसमें मुझे बोनस पॉइंट मिले और मैं जल्दी जल्दी 80 पॉइंट कंप्लीट कर लूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको हमेशा स्ट्रेटजी और प्लान से खेलना है और अपने जितने भी फ्रेंड हैं उनकी हेल्प करनी है। तो मैं फिर से यहाँ पे किल हो गया, तो मेरा टैग जो है एनिमी को मिल रहा है। तो हमें जो है हमेशा स्क्वाड में प्लानिंग बनानी है कि कौन किस तरफ से कैसे किल करेगा और किस तरफ से कैसे किल करेगा। देखो यहाँ पे टैग गिरे हुए हैं, तो इन टैग्स को अगर हम कलेक्ट करते हैं तो पहले हमें एनिमी भी किल करना है और ये टैग भी कलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप एनिमीज़ को ईजिली किल कर सकते हो और इसका टैग तो छोड़िए ही मत। और टैग जैसे हम कंप्लीट कर रहे हैं आप देख सकते हैं हमारी हेल्थ जो है वो फुल हो गई है, तो वो बहुत ही अच्छी बात है। आप एनिमीज़ को जितना हो सके उतना जल्दी किल कीजिए। और लैंड माइन अगर लगाए हैं तो वो आपको पता ही है कैसे फोड़ने हैं। तो देखो यहाँ पे एक और मुझे किल मिल गया है, बहुत ही बढ़िया, उसमें मज़ा आ गया लैंड माइन का। तो इस तरह से टैग कलेक्ट कीजिए। अभी हमारा score twenty thirty two slash of thirteen है हमारे एनिमीज़ का, तो हमारा थर्टी टू चला है, तो बहुत ही अच्छा है। तो हमें पेशेंस के साथ खेलना है, ना कि ऐसे ही सीधे गए दौड़ के रश किया और वहाँ पे उनको अगर एनिमीज़ को किल भी कर देते हो तो अच्छी बात है, लेकिन उनका टैग उठाना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें टैग कलेक्ट कीजिए, यही है free fire में किल स्क्वाड मोड, जिससे आप टैग्स कलेक्ट कर सकते हो। और ख़ुद को जितना हो सके किल आप होने से रोकिए, कम से कम आपका किल हो और आप कम से कम मरें, यानी कि आपका टैग जो है वो एनिमीज़ को ना मिले। तो यहाँ पे देखो टैग मिला तो अभी मुझे बोनस मिला है जो अब मेरी स्क्रीन पे आ रहा है प्लस वन, यानी कि दो मिल गए मुझे, एक पॉइंट के साथ दो पॉइंट हो गए। तो जितने भी टैग्स आपको स्क्रीन पे देखते हैं, देखने को मिलते हैं, सभी को कलेक्ट कीजिए और ख़ुद को जितना हो सके कवर में रखिए और किल होने से बचाइए। तो देखो अभी मेरी स्ट्रीक स्टार्ट हो चुकी है, मुझे खुद को बचाना है। अभी अगर मैं किसी को मारता हूँ और उसकी टैग्स उठाता हूँ तो मुझे जो है टू पॉइंट जो है बोनस के मिलेंगे, प्लस टू पॉइंट में आएगा। और मेरी स्ट्रीक स्टार्ट हो गई है जिसमें आपको देखने को मिल रही है बैग के ऊपर धुआं निकल रहा है। हमेशा प्लानिंग से खेलिए और अपना किल होने से रोकिए। तो यहाँ घर के अंदर एनिमीज कैंप कर रहे हैं, खुद को काफ़ी सर्वाइव कर रहे हैं ताकि उनके पॉइंट जो हैं वो हमें ना मिले और हमें देखने को ना मिले। तो यहाँ पे बच गया भी, तो एनिमी खुद को काफ़ी स्क्वायर कर रहा है, कोई बात नहीं। ओ तो मेरी स्ट्रीक फिर से गई और फिर से मैं स्टार्ट करूँगा किल और देखते हैं कहाँ तक हम ले पाते हैं। तो पेशेंस रखिए, अगर आपके किल्स ज़्यादा जा रहे हैं और एनिमी जो है वो काफ़ी कैंपिंग में है, स्क्वायर में है, तो आपके ऊपर पास टाइम भी है। अगर आपका स्कोर अच्छा है तो आप उस स्कोर को बचा सकते हैं, खुद को सर्वाइव कर सकते हैं। तो ऊपर टाइमिंग भी चली है स्कोर के साथ। अभी तीन मिनट और नौ सेकंड बचते हैं। तो जैसे ये टाइम पूरा होगा वैसे ही रिज़ल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। जिसके स्कोर पॉइंट ज़्यादा होंगे वही विनर होगा। तो जितना भी हो सके एनिमीज़ को डैमेज दीजिए और जो देखो अभी टैग्स है ना, तो इन टैग्स को कभी मत छोड़िए। यही टैग्स आपको जिताने वाले हैं और इन्हीं टैग से आप जीतने वाले हो। तो देखो फिर से हमारा स्कोर आगे बढ़ता हुआ। किल का इतना ज़्यादा स्कोर नहीं मिलता जितना कि टैग्स का मिलता है। तो जितना हो सके किल कीजिए एनिमीज़ को और उनकी टैग में नहीं छोड़िए। तो देखो अभी मेरे स्ट्रिक्स चल पड़ी है तो मुझे दो पॉइंट बोनस में मिल चुके हैं। तो यहाँ पे जितना भी हो सके कलेक्ट कर रहे हैं हम। तो अभी तीन पॉइंट मिले हैं मुझे प्लस में, लेकिन मुझे डैमेज ज़्यादा आ चुकी है और किल हो गया मैं। तो streaks में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है, अगर आप खुद को किल होने से रोकते हो तो आपका स्कोर बहुत ही ज़्यादा जा सकता है, बहुत ही आगे जा सकता है और बहुत ही मज़ेदार जा सकता है। तो चलिए आपको जल्दी जल्दी यहाँ पे बूया करके दिखाते हैं और और ज़्यादा खेलते हैं यहाँ पे।
तो हमारे जो टीममेट्स हैं देखो टैग्स गिरी हुई हैं, लेकिन टैग्स उठाने के लिए जाना है, लेकिन खुद का टैग नहीं बनवा बनने देना है। तो अभी यहाँ पे टैग्स कलेक्ट कर रहे हैं हमारे एन बी विशाल भाई, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही मज़ेदार। हमने उनके घर की कैंपिंग जो है वो तोड़ दी है, जिससे हमें बेनिफिट मिल जाएगा और भी ज़्यादा। तो मज़ा आने वाला है अब। तो इस टैग्स को नहीं छोड़िए और अच्छा स्कोर दीजिए। बहुत ही इजी, बहुत ही आसान है। देखो हमने बूया कर ली, 80 पॉइंट हमने बहुत जल्दी कर लिए। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही मज़ा आया इस गेम को खेलने में। अगर आप टाइम से पहले 80 का स्कोर कर लेते हो तो आप विनर हो, या टाइम के बीच में आपका स्कोर ज़्यादा है तो आप विनर हो। तो आपको जितना हो सके टैग्स कलेक्ट करनी है और अच्छे से अच्छा गेम प्ले करके दिखाना है। तो अभी यहाँ पे रिज़ल्ट नहीं आया, शायद कोई अपडेट का इशू है, लेकिन ये हमें मिल जाएगा। और साथ में मैच खेलने में हमें और भी रिवॉर्ड मिल रहे हैं। किल स्क्वाड के साथ आपको पैराशूट की स्किन और बहुत सारा कुछ रिवॉर्ड है, जिसमें एक आपको बैनर भी है, वो भी मिलने वाला है। तो आप ले सकते हो उसको किल स्क्वाड मोड को और इस तरह से खेल सकते हो आप और ईजिली विन कर सकते हो free fire में किल स्क्वाड मोड को और इंजॉय भी कर सकते हो आप free fire में किल स्क्वाड मोड को। तो यही था इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो लाइक का बटन जरूर दबाना और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना और साथ में बेल नोटिफिकेशन टैप करके ऑल कर लेना, जिससे आपको मेरे आने वाले हर वीडियो के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। मैं लाता रहता हूँ free fire के लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट, इवेंट्स के बारे में जानकारी और भी बहुत एक्साइटिंग वीडियोज़। अगर आपके मन में कोई सवाल रहता है free fire kill squad mode को लेके तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, जिसका जवाब मैं आपको रिप्लाई में दे दूंगा। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मुझे सोशल मीडिया में फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और आपके पास कोई सजेशन है, कोई टिप है, how can I improve my content, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और साथ में मुझे ये भी बताना कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक में देखना चाहते हो, तो कमेंट सेक्शन में मुझे मेंशन जरूर करना। तो यही था इस वीडियो में, मिलते हैं बहुत जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care and happy hunting.